Hi friends, welcome back to my channel. मैं arvind Kushwaha आप लोगों को अपने यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं।
दोस्तों, मैं आज जिस प्लांट्स के बारे में आप लोगों को बताने जा रहा हूं, आज मैं आपको मसाले वाले पौधे को घर में आसानी से गमले में लगाकर आप किन किन पौधे को ग्रो कर सकते हैं उसके बारे में मैं आज आपको ऐसे 10 पौधे का नाम बताऊंगा जो आप गमले में लगाकर आसानी से ग्रो कर सकते हैं। अब इन सभी पौधे के ऐसे वैरायटी आ गए हैं जिसे आप 25 से 30 इंची के पोट में लगाकर आसानी से अपने घर में ग्रो कर सकते हैं। आपको बाज़ार से इन सभी महंगे मसाले खरीदने की अब ज़रूरत नहीं है। इसके लिए आप मिट्टी अच्छी बनाइए और प्रॉपर सनलाइट्स में रखिए और पौधे को गमले में लगाइए, आसानी से पौधे ग्रो करेंगे। मार्च के महीने में पौधे लगाना बेहद ही आसान होता है क्योंकि इस मौसम में ना अधिक गर्मी होती है ना अधिक ठंडी होती है, इसलिए आप जो भी प्लांट्स को लगाइएगा वो प्लांट्स आसानी से ग्रो कर जाते हैं। ये मसाले वाले पौधे बेहद ही सस्ते होते हैं और टिकाऊ होते हैं। इसे आप गमले में लगाकर आसानी से ग्रो कर सकते हैं और इसे 30 से 35 इंच के गमले में लगाइए, अच्छे से लगेंगे।
मेरा वीडियो आप पहली बार देख रहे हैं तो मेरे चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब जरूर करिएगा और बेल आइकन जरूर दबाइए ताकि आप सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन जाए और आप उस प्लांट्स को आसानी से जान पाएँ।
यह तेजपत्ता का पौधा है, इसे आप गमले में लगाइए, अच्छे से लगेंगे और बहुत जल्दी ग्रो हो जाएंगे और इसकी हाइट 4 से 5 फीट होगी।
देखिए दोस्तों, ये तेजपत्ता का फूल है और इसका मसाले के रूप में हर एक घर में यूज होता है। इस प्लांट्स को आप अच्छे से लगाइए।
और इसके पत्ते तो प्राय प्रत्येक भारतीय घर में इस पत्ते का यूज होता है। इस पत्ते को आप तोड़कर सुखाकर इसका चाय में डाल सकते हैं, सब्जी में डाल सकते हैं, या सब्जी का टेस्ट बदल देता है। इसलिए इस पौधे को आप गमले में लगाकर आसानी से ग्रो कर सकते हैं। इसे 4 से 5 घंटे का धूप दीजिए और मिट्टी सूख जाए तो आप पानी दीजिए।
देखिए दोस्तों, यह लौंग का पौधा है, इसे आप गमले में लगाकर आसानी से उगा सकते हैं और इस यह प्राय हमारे भारतीय घर में प्रत्येक घर में लौंग का यूज होता है, औषधीय गुण से भरपूर होता है। इस पौधे को आप इस सीजन में लगाकर अच्छे से ग्रो कर सकते हैं।
यह लौंग के पौधे में 6 महीने के बाद इसमें फ्रूटिंग चालू हो जाती है। इसके पत्ती का भी इस्तेमाल आप मसाले के रूप में कर सकते हैं। इसके पत्ती को आप तोड़कर सुखा लें और मसाले के रूप में अपने घर में इस्तेमाल करें।
यह इलायची का पौधा है, गमले में लगाकर आसानी से ग्रो कर सकते हैं। इसे मिट्टी के गमले में लगाइए, अच्छे से ग्रो करेंगे और मिट्टी पूरी सूख जाए तो आप दीजिए सनलाइट आपको प्लांट्स में चार से पाँच घंटे देना और अच्छे से प्लांट्स मेरा ग्रो करेगा।
इसकी पत्ती तोड़कर आप चाय के साथ पीजिए, चाय का टेस्ट बदल देगा। सब्जी में भी अगर इसका पत्ती को तोड़कर आप डालते हैं तो उसका भी यह स्वाद चेंज कर देता है। इसलिए इस इलायची के पौधे को गमले में लगाकर आसानी से ग्रो कर सकते हैं। उसके बाद यह काली मिर्च एवं गोलकी का पौधा है, इसे भी आप गमले में लगाकर आसानी से ग्रो कर सकते हैं। और इस पौधे को अगर जिस गमले में भी लगा रहे हैं उसका ड्रेनिंग होल अच्छी तरह से रखिएगा, क्योंकि यह पौधा पानी बहुत नाम मात्र का चाहिए। ज़्यादा पानी होने से इसकी पत्ती पीली मुरझा कर आपका पौधे को ख़राब कर देता है। और इसलिए इस पौधे को आप ड्रेनिंग होल अच्छी तरह से गमले का करिए और प्रॉपर सनलाइट्स में रखिए। यह पौधा आपको छः महीने से सात महीने के अंतराल के बाद इसमें फ्रूटिंग चालू हो जाता है। यह दालचीनी का पौधा है, इसकी पत्ती तेज पत्ते के पत्ती के आकार की होती है। यह प्लांट्स ऐसे बहुत बड़ा होता है, लेकिन ऐसे कुछ ग्राफ्टिंग प्लांट्स अब आ गए हैं जिसकी हाइट चार से पाँच फीट होती है। देखिए ये कितने छोटे से प्लांट्स में फ्लावरिंग भी चालू हो गई है। इसलिए आप दालचीनी के पौधे को गमले में लगाकर आसानी से ग्रो कर सकते हैं। इसकी पत्ती को आप तोड़कर मच्छर भगाने वाली दवा भी बना सकते हैं और इसे चाय के इस्तेमाल में भी कर सकते हैं। इसका चाय का टेस्ट ही बदल जाता है। दोस्तों, यह हींग का पौधा है। देखिए यह भी आपके गमले में लगेगा और बहुत अच्छे से ग्रो करता है यह हींग का पौधा। इसका पत्ती ही बहुत औषधीय गुण से भरपूर होता है और इसमें आपको फल आते हैं छोटे-छोटे आकार में साल भर के अंतराल में। इसलिए अगर आपको इसका पत्ती का यूज करना है तो इसको पत्ती को तोड़कर आप सुखा लें और उसका चूरन बनाकर आप सब्जी में डालिए, हल्क या पेट दर्द हो उसमें आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं इस पत्ती का। उसके बाद दोस्तों यह सौंफ का पौधा है, इसे आप गमले में लगाकर आसानी से ग्रो कर सकते हैं और यह भी आपका तीन से चार महीने में पौधा तैयार हो जाता है और फ्लावर देने लगता है और फूल फिर फल के रूप में कन्वर्ट हो जाता है। इसलिए इस पौधे को गमले में लगाकर आसानी से आप ग्रो कर सकते हैं। उसके बाद आप मीठी नीम एवं कड़ी पत्ता को गमले में लगाकर आसानी से ग्रो कर सकते हैं। इसके पत्ती का अक्सर दाल के रूप में यूज होता है, चटनी के रूप में यूज होता है। इस औषधीय गुण के पौधे को आप गमले में लगाकर आसानी से ग्रो कर सकते हैं और इसे जितना आप प्रॉपर सनलाइट्स में रखिएगा यह पौधा बहुत अच्छे से ग्रो करता है। इसलिए इसे गमले में लगाइए, अच्छे से ग्रो करेगा। उसके बाद आप मसाले के रूप में धनिया का भी गमले में लगाकर आसानी से ग्रो कर सकते हैं। इसका ठंडी के मौसम में भी लगता है, गर्मी के मौसम में भी लगता है। इसका पत्ती का उपयोग आप चटनी बनाकर कर सकते हैं। यह भी हमारे हेल्थ बेनिफिट के लिए बहुत कारगर काम करता है। अगर आप इस प्लांट को छोड़ दीजिएगा तो इसमें फ्लावरिंग चालू होगी और फ्रूटिंग आने लगेगा इस पौधे में। उसके बाद अजवाइन के पौधे को भी आप गमले में लगाकर आसानी से ग्रो कर सकते हैं। अजवाइन का मसाले के रूप में उपयोग किया जाता है और इसका पत्ती को आप सुखाकर अगर धूप में रख देते हैं तो उसका भी यूज आप मसाले के रूप में आसानी से कर सकते हैं। और यह गमले में लगता है और बहुत अच्छे से ग्रो करता है और इसमें फूल भी बहुत ज़्यादा संख्या में आते हैं एक एक सौ प्लांट्स में। इसलिए आप इन सभी मसाले वाले पौधे को गमले में लगाकर आसानी से ग्रो कर सकते हैं और इसका देख रेख करना बेहद ही आसान होता है। अजवाइन के पौधे को गमले में लगाइए और प्रॉपर सनलाइट्स में रखिए, जहाँ सनलाइट्स चार से पाँच घंटे की आती है और गाय से बना गोबर का खाद दीजिए। आपके पौधे जल्दी से ग्रो करेंगे और बहुत अच्छे से गमले में लगेंगे और सभी पौधे अच्छे से ग्रो करेंगे। तो दोस्तों, अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा है तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, कमेंट ज़रूर करें। और आप मार्च के महीने में आप पार्स के नर्सरी से जाइए और वहाँ से आप इन सभी मसाले वाले पौधे को लाकर घर में लगाइए। ये पौधे गमले में अच्छे से लगेंगे। उसके लिए आपको गमले की जो मिट्टी है वो अच्छी बनानी होगी, क्योंकि गर्मी के मौसम में ऐसे ही मिट्टी गर्म हो जाता है। इसलिए आप मिट्टी में कोकोपीट मिलाइए, गाय से बना गोबर का खाद, वर्मी कंपोस्ट। आपको केमिकल खाद डालने की इस समय ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मौसम गर्म हो जाएगा तो आपका पौधे का ग्रोथ रुक जाएगा। इसलिए आप नेचुरल खाद का उपयोग कर पौधे को लगाइए, पौधे अच्छे से लगेंगे और सभी पौधे ग्रो करेंगे। इन पौधे को दो से तीन घंटे का धूप दीजिए और पानी आप प्रॉपर देना है, ओवर वाटरिंग आपको नहीं करना है। इन सभी पौधे को आप गमले में लगाकर आसानी से ग्रो कर सकते हैं। आपको बाज़ार से महंगे मसाले खरीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और इन सभी प्लांट्सों का कीमत भी बहुत कम है। आपको 100 से लेकर 200 का रेंज में ये सभी प्लांट्स मिल जाएंगे और यह पौधा छः महीने के बाद गमले में थोड़े बड़े हो जाएंगे तो इसमें फ्रूटिंग चालू हो जाएगी। तब तक इन पत्तियों का आप मसाले के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। इन सारे भी प्लांट्सों का आप महीने में एक बार गाय से बना गोबर का खाद दीजिए, वर्मी कंपोस्ट, इन दोनों को मिलाकर प्लांट्स में दीजिए, प्लांट्स का ग्रोथ अच्छी तरह से होगा। और पौधे को आप सुबह का दो से तीन घंटा दीजिए और पानी प्रत्येक दिन दीजिए। आपके पौधे आसानी से ग्रो करेंगे और गमले में लगेंगे और छः महीने के अंतराल के बाद इन सभी प्लांट्सों में आपके फ्रूटिंग चालू हो जाएंगे। तो दोस्तों, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में नए किसी टॉपिक के साथ, नए किसी प्लांट्स की जानकारी के साथ। Bye bye, tata.